Hello friends, मैं हूँ सुमन सिंह। स्वागत है आपके अपने चैनल Suman Kitchen में। आज बिल्कुल क्रंची और करारी पूड़ियाँ आटा से बनाना बताऊंगी आपको। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे। सबसे पहले एक बाउल में हम वन थर्ड कप सूजी लेंगे, यानी रवा लेंगे। इसके अंदर एक कप गेहूं का आटा डालेंगे और अच्छा से इसे मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें आटों के अंदर नमक या सोडा कुछ भी नहीं मिक्स करना है, सिर्फ सूजी आटा मिक्स करेंगे और गुनगुने पानी से हम इसका डो बनाएंगे। सबसे पहले हम चम्मच से इसे इस तरीके से मिक्स करेंगे, क्योंकि यहाँ पे पानी बिल्कुल गर्म है तो हाथ जलने का डर रहेगा। तो पहले आप चम्मच से अच्छे से आटों को मिक्स कर लीजिए। उसके बाद हाथों से इसे इस तरीके से मिलाते हुए इसका एक सख्त डो बनाइए। जी हाँ दोस्तों, हमें बिल्कुल सख्त डो बनाना है। जितना हम सख्त डो बनाएंगे उतना ही हमारी पूरियाँ क्रंची बनेंगी। तो इस तरीके से हमें डो को तैयार कर लेना है, बहुत ही सख्त हमें बनाना है इसे। और इस तरीके से हाथों से मसलते हुए हमने बहुत ही सख्त डो तैयार कर लिया है। अब इसे ढककर हमें 20 मिनट के लिए रख देना है। और इसे कपड़े से ढकते हैं, गीला कपड़ा से, लेकिन मैं ऐसे ही प्लेट से ढक रही हूँ। 20 मिनट हो चुका है, तो चलिए चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है, उतना ही सख्त भी है ये डो। तो यहाँ पे आटा रेडी हो चुका है। चलिए इसका पूड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले छोटा सा एक पोर्शन लेंगे, बाकी आटे को ढककर रख देंगे हम। और इस तरीके से रोटी बेलने वाला चकले पे हम इसे इस तरीके से राउंड करेंगे और एक रोटी के शेप में हमें बेल लेना है इसे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें रोटी बना लेनी है एक पतली सी। आपको दिखाती हूँ कि कितनी पतली रोटियाँ चाहिए, आप ये देख सकते हैं इस तरीके से चाहिए हमें। अब चलिए इसे रोटी को उठाकर हमें इस तरीके के ढक्कन से, या आपके पास कटर हो उससे आप कट कर सकते हैं। पहले हम चकले पे थोड़ा सा आटा लगा लेंगे, फिर रोटी रखकर इस तरीके के ढक्कन से कट करेंगे। सारे पूड़ियों को हमें जिस शेप में कट करना है हम कट कर लेंगे। चकले पे हमें आटा लगाना इसलिए ज़रूरी है कि पूड़ियाँ बहुत आराम से निकल जाती है। आटा नहीं लगाएंगे तो पूड़ियाँ चकले पे चिपकने लग जाएंगी। तो हमने सारे पूड़ियों को कट कर लिया है। एक्स्ट्रा आटे को हम निकाल कर बाउल में ढक देंगे।
और बाकी जो पूड़ियाँ हैं उसे इस तरीके से हम बेल लेंगे। बेलना बहुत ज़रूरी है, यदि आप बेलेंगे नहीं, इस पे बेलन नहीं घुमाएंगे तो पूड़ियाँ जो है ना सेकने के टाइम फूलेंगी नहीं। तो इस तरीके से हमारे सारे पूड़ियों को बेल कर ढक देना है, ढकते रहना है, इसे खुले में नहीं रखना है। तो हम सारे पूड़ियों को बेल चुके हैं, चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। ढककर ही रखना है, ये तो बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ पे हमने तेल को बहुत अच्छा से गर्म कर लिया है, उसके बाद से मीडियम फ्लेम पे हमने कर दिया है। तेल को बहुत गर्म करें, फिर मीडियम फ्लेम पे करके फटाफट पूड़ियों को डालिए और पलटिए और मीडियम फ्लेम पे सेकिए ताकि आपकी पूड़ियाँ क्रंची और करारी बने। यदि आप हाई फ्लेम पे इसे तलकर निकाल देते हैं तो फिर बाद में ये क्रंची नहीं रहेंगी बिल्कुल, इसलिए हमें मीडियम फ्लेम पे इसे सेकना है। तेल बिल्कुल गर्म करके मीडियम फ्लेम पे, ताकि लास्ट तक पूड़ियाँ क्रंची रहे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा से फूल चुकी है पूड़ियाँ और सारे पूड़ियाँ हमने तैयार कर लिया है। कितना आसान है इसे बनाना, कितना जल्दी बन गया है, उतना ही क्रंची है। तो ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। यदि अच्छी लगी तो हमारे चैनल को subscribe kijiye, bell icon Press kijiye ताकि हमारे नेक्स्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे कि क्या मैं अपलोड कर रही हूँ। तो इसलिए मेरे नेक्स्ट अपडेट के लिए आप bell icon Press करना बिल्कुल मत भूलिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी आपको और नेक्स्ट video क्या बनाऊँ वो भी बताइएगा। Thank.